नमस्कार बच्चों, मैं Dr.Sunita Kamal, S P C government college Ajmer. देखिए बच्चों, आज हम लोग जो भारतीय संस्कृति में जो आपके गुप्त काल है तो उसके बारे में हमें देखेंगे कि गुप्त सम्राटों की कला कैसी होती थी। हमने पिछले वीडियो में मौर्य सम्राटों की कला देखी थी, इस वीडियो में गुप्त सम्राटों की कला के विषय में हम चर्चा करेंगे। देखिए, जब भी आ, कला की बात आती है तो हम डॉक्टर वी एस अग्रवाल की किताब पढ़े बिना नहीं रह सकते हैं ना। तो आप देखिए कि डॉक्टर वी एस अग्रवाल ये लिखते हैं कि गुप्तकाल की कला को आज भी दिखाई देने वाली कृतियों के द्वारा इस काल का गौरव स्थायी हो गया है। गुप्त सम्राटों के अधीन भवन निर्माण कला, चित्रकला, संगीत कला, शिल्प कला तथा धातु कला, सिक्कों की कला के क्षेत्र में असाधारण विकास हुआ। गुप्तकाल की कुछ कलाकृतियाँ इतनी सुंदर हैं कि उनकी गणना विश्व की सबसे अच्छी कलाकृतियों में की जाती है। उस समय में मथुरा, बनारस, पाटलिपुत्र आदि कला के प्रमुख केंद्र थे। और विद्यार्थियों, आपको पता ही है कि प्राचीन भारत के इतिहास में गुप्त काल को भारत के इतिहास का स्वर्णयुग कहा जाता है। स्वर्णयुग कहलाने के लिए ये सांस्कृतिक क्षेत्र भी सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है। जब सांस्कृतिक क्षेत्र में बहुत अच्छा विकास हुआ हो तब भी स्वर्णयुग कहा जाता है। केवल आर्थिक क्षेत्र के विकास को लेकर के ही हम स्वर्णयुग नहीं कह सकते हैं, उसके सभी क्षेत्र जब तक बढ़िया ना हो तब तक वह स्वर्णयुग नहीं कहलाता। तो अब आप देखिए, जैसे हम स्थापत्य कला को लेते हैं, गुप्त काल में भारतीय भवन निर्माण कला के क्षेत्र में इतिहास में एक नए युग का प्रारंभ हुआ। गुप्त सम्राटों ने पत्थर और ईंटों से भवन और मंदिरों का निर्माण करवाया था, जबकि इस काल से पूर्व भवन के निर्माण में अधिकतर लकड़ी का प्रयोग होता था। उस समय के अभिलेखों से पता लगता है कि गुप्त सम्राटों ने गगनचुंबी गगनचुंबी मंदिरों और कई शानदार भवनों का निर्माण करवाया था। किंतु दुर्भाग्य से जब आक्रमणकारी आए तब ये इनको नष्ट कर दिया गया था। फिर भी गुप्तकाल के कुछ मंदिर आज भी स्थित हैं, जिनसे उस समय के भवन निर्माण कला और सौंदर्य का अनुमान लगाया जाता है। इन मंदिरों में भूमरा का शिव मंदिर, देवगढ़ का मंदिर, भीतरी गांव का मंदिर, तिगुआ का विष्णु मंदिर और आप देखिए बौद्ध गया का महाबोधि मंदिर आदि उल्लेखनीय है। इन मंदिरों के स्तंभ सजे हुए हैं और प्रवेश द्वारों पर धार्मिक चित्र अंकित किए गए हैं। इन मंदिरों से स्पष्ट है कि उस समय भवन निर्माण कला के क्षेत्र में बहुत अच्छी प्रगति हुई थी।
अब हम मूर्ति कला को ले सकते हैं। आप देखिए, गुप्त काल में मूर्ति कला उन्नति के बहुत चरम शिखर पर थी। मौर्य काल में पशुओं की मूर्तियाँ बहुत अधिक पाई जाती थी, किंतु गुप्त काल में मनुष्य तथा देवताओं की मूर्तियाँ बहुत अधिक संख्या में बनाई जाने लगी। इस काल को कला के इतने सुंदर नमूने प्राप्त हुए हैं कि जो कि संसार की कला के इतिहास में अद्वितीय हैं। गुप्त काल की कला ने कुषाण काल की कला को भी मात कर दिया था। इस काल की प्रमुख विशेषताएँ ये थीं, मूर्तियों का वस्त्र और जेवर सहित इतना अच्छा निर्माण था कि लगता था ऐसे वो बोल पड़ेंगे और उन्होंने वस्त्र पहने हुए हैं और जेवर पहने हुए हैं। इसी प्रकार गुप्त काल में बुद्ध के अलावा शिव, विष्णु, सूर्य आदि देवी देवताओं की मूर्तियाँ भी बहुत अधिक संख्या में बनाई गईं। इनमें से कुछ मूर्तियाँ भूमरा, देवगढ़ और ग्वालियर के मंदिरों में मिलती हैं। इससे स्पष्ट है गुप्त काल में शिल्प कला बहुत उन्नत अवस्था में थी। गुप्तकालीन शिल्प कला को आधार बनाकर ये जो दक्षिण एशियाई केंद्र हैं, यहाँ पर भी मूर्तियाँ बनाना प्रारंभ कर दिया था। जावा, कंबोडिया, सुमात्रा, बाली आदि द्वीपों ने मूर्ति बनाना प्रारंभ कर दिया था। धन्यवाद।